नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है। मैं हूं PCVERMA और आज हम बात करेंगे इंटरनेट पर लीक हुए फ़ोटो के संबंध में। हमने पहले आपको जानकारी दी थी कि बहुत सारे फ़ोटो जो हैं फेसबुक के वो इंटरनेट पर लीक हो गए हैं किन्हीं कारणों से, लगभग 70 लाख लोगों के फ़ोटो, और इससे पहले भी बहुत सारे लीक्स हुए थे, तो इसके बारे में हमने आपको बताया था। और इसके साथ-साथ एक बहुत बड़ी जानकारी है जो कि जो भी इंटरनेट के उपयोग करता है उन्हें जानना ज़रूरी है, वो हम आपसे शेयर करेंगे इस पे कि किस प्रकार से अब आप अपने डाटा को शेयर कर सकते हैं। तो हमारे बताए गए जानकारियों के अनुसार जब हमने आपसे बात की थी और हमने एक वीडियो बनाया था, फेसबुक चलाते हैं तो सावधान, ये वीडियो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। और हमने आपको बताया था कि जो ऐप्स होते हैं, जो विभिन्न प्रकार के ऐप आपके मोबाइल पर होते हैं या कंप्यूटर पर होते हैं, जो कि आपसे परमिशन मांगते हैं आपकी फ़ोटो शेयर करने का, कॉन्टैक्ट शेयर करने का, तो ये जो एप्लीकेशंस होते हैं कभी-कभी बहुत खतरनाक हो जाते हैं। और ये इस प्रकार के खतरनाक एप्लीकेशन होते हैं कि जो आपके फ़ोटो को और डाटा को शेयर कर देते हैं पूरे इंटरनेट पर, दूसरों के पास पहुंच जाते हैं आपकी जानकारी के बिना। और जब आपको जानकारी होती है कि आपका फ़ोटो या डाटा कहीं पे लीक हुआ है और कहीं पे उपयोग हो रहा है, तब आपको पता चलता है कि ऐसा कुछ हुआ है और आप तब बहुत परेशान हो जाते हैं इन चीज़ों को सोचकर। और कभी-कभी तो कुछ जो हमारे दर्शक हैं, इन्होंने हमसे बात किया था कि उन्हें अब फ़ोन चलाने में भी डर लगता है, तो ऐसी कोई बात नहीं है, चिंता की कोई बात नहीं है। यदि आपका डाटा लीक भी हो गया है तो आप पता लगा सकते हैं कि आपका डाटा लीक हुआ है और बहुत सारे तरीके ऐसे हैं जिसको अपनाकर आप अपने डेटा को सेव कर सकते हैं, जिससे अनावांछित लोगों के पास वो ना पहुंच पाएँ। फेसबुक, ट्विटर और सोशल मीडिया के बहुत सारे एप्लीकेशन हमारे सुविधाओं के लिए बनाए गए हैं। लोगों ने इस प्रकार से इसे बनाया था कि इससे लोगों को फ़ायदा हो, लोग एक दूसरे से बात कर पाएँ, एक दूसरे से संपर्क कर पाएँ। लेकिन कुछ खतरनाक लोग जो कि गलत मानसिकता रखते हैं, उन्होंने इसका बुरा प्रयोग किया और इस प्रकार से बना दिया है कि वो खतरे के रूप में देखा जा रहा है। लेकिन खतरा कुछ भी नहीं है साथियों, ई गवर्नेंस आपकी सुविधा के लिए है, आपके फ़ायदे के लिए बनाया गया है और इसका सतर्कता से प्रयोग करना हमें और आपको सुरक्षित बनाता है। तो इसके लिए फेसबुक के लिए फेसबुक में एक व्यवस्था दी गई है कि आप जान सकते हैं, आप अपने स्क्रीन पर एक कोड देख रहे होंगे, इस कोड को यदि आप अपने ब्राउज़र पर टाइप करते हैं और इंटर दबाते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि आपका डेटा जो है फेसबुक का, वो फ़ोटोज़ जो हैं वो शेयर्ड हैं या किन्हीं एप्लीकेशंस में बटे हुए हैं, दूसरे लोग उनको देख सकते हैं। ये कोड आप देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है H T T P S colon double slash B I T dot L Y slash two E N N N R L. इसको ऐसे ही टाइप करना है, कैपिटल स्मॉल का ध्यान रखना है। और इसको करने के बाद आपको इंटर दबाना है ब्राउज़र पे, कोई भी ब्राउज़र है जहाँ पर आप फेसबुक ओपन किए हैं अपना, उसी के साथ में इसे भी खोल सकते हैं।
या कि मैंने अपने इस पे डिस्क्रिप्शन पे इस कोड को लिखा हुआ है जिस पे आप क्लिक करेंगे और सीधे इस पे पहुंच जाएंगे। तो इसमें ये जो कोड है ये फेसबुक ने खुद बनाया हुआ है, जो कि आपको चेक करने की व्यवस्था देता है कि आपका अकाउंट जो है वो शेयर्ड है या सेफ है। यदि शेयर्ड हुआ तो आपको पता चल जाएगा कि कौन से एप्लीकेशंस पे शेयर्ड है, और यदि सेफ है तो अभी आप जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं, मैंने अपना अकाउंट चेक किया तो यहाँ पर एक मैसेज दिखाएगा, एक पेज आएगा। ये ये फेसबुक का ही पेज है, पूरी तरह से ऑथोराइज पेज है, तो इसमें क्लिक करने से कोई परेशानी नहीं है, आप इस पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये जो लिखा हुआ है, ये देखते हैं which apps may have access to my other photos, your Facebook account has not been affected by this issue and the apps you use did not have access to your other photos. अर्थात इसमें ये बताया गया है कि मेरे फ़ोटोज़ जो हैं वो तो पूरी तरह से सेफ़ हैं, मेरे मोबाइल पे, मेरे लैपटॉप पे जो भी है वो सेफ़ है। तो आप भी इसे चेक कर लीजिए, और यदि अनसेफ पाते हैं तो यहाँ पर आपको दिया गया है व्यवस्था कि मैनेजिंग योर ऐप्स, यहाँ पर लिखा हुआ है ब्लू कलर में, जो आप नीचे देख रहे होंगे यहाँ पर ये लिखा हुआ है managing your apps on Facebook. यहाँ नीचे पे जो ये चिन्ह बना हुआ है उसके नीचे में आप देखेंगे, आपको भी ये पेज दिखेगा क्योंकि ये इंटरनेट पे शेयर्ड है फेसबुक के द्वारा, तो आपको भी ये मिलेगा। तो आप इसमें क्लिक करके तरीके सीख सकते हैं कि किस प्रकार से आप अपना डेटा सेव करेंगे, और साथ ही कोई ऐप यदि आपका data share है तो उसकी लिस्टिंग यहाँ आ जाएगी और इसके बाद आप सेव कर सकते हैं। ये फेसबुक के द्वारा बताया गया है कि ये 13 से 25 सितंबर 2018 तक ये समस्या हुई थी और ये शेयर्ड हुए थे। उसके बाद उन्होंने एक इस बग को फाइंड कर लिया था और उसे ठीक कर लिया है, लेकिन फिर भी अपनी सेफ्टी के लिए आप ज़रूर चेक कर लीजिए कि ये कहीं आपका डेटा शेयर्ड तो नहीं है। सिर्फ फ़ोटोज़ नहीं, कॉन्टैक्ट्स भी हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके फ़ोन पे सेव हैं। बहुत सारे आपने स्कैन करके रखे होंगे डॉक्यूमेंट्स इत्यादि, पीडीएफ्स होंगे, तो उन सभी का शेयरिंग का परेशानी रहता है। और जब भी आप कोई एप्लीकेशन अपने फ़ोन पे इंस्टॉल करते हैं, मोबाइल एंड्रॉयड पे इस्तेमाल करते हैं, तो वो एप्लीकेशन जो है वो लॉगिन करने के लिए परमिशन मांगता है। तो ध्यान रखिए, आप जब कोई भी एप्लीकेशन अपने फ़ोन पे इंस्टॉल कर रहे हैं तो उसे ऐसी परमिशन ना दें कि वो उसका गलत उपयोग कर ले। साथ ही ध्यान रखिए कि जब भी आप गूगल प्ले स्टोर या कहीं से भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो उसकी रेटिंग्स देख लीजिए, उसके यूज़र्स देख लीजिए, उनकी डाउनलोड संख्या देख लीजिए, और साथ ही ये देख लीजिए कि पब्लिशर कौन है उसका, उस एप्लीकेशन का पब्लिशर कौन है, क्योंकि प्ले स्टोर पे एप्लीकेशन बहुत सारे लोग डाल सकते हैं, अनऑथराइज्ड यूज़ किया जा सकता है क्योंकि यह ओपन है। तो इसे यूज़ करने से पहले आप स्वयं सुरक्षित हो जाइए, स्वयं देख लीजिए कि एप्लीकेशन ठीक है नहीं, उसके बाद ही किसी भी ऐप को डालिए और यदि आपने ऐप डाल भी दिया है तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि आप उसे अपने फ़ोन से अनइंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कोई फ़ोन संदेहास्पद है या किसी फ़ोन के इंस्टॉल करने के बाद आपका फ़ोन धीमे हो गया हो, आपकी बैटरी लो हो जा रही है, तो आप ध्यान दीजिए कि कब आपने एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया और उसे तुरंत हटा लीजिए, क्योंकि ज़्यादातर इस प्रकार के एप्लीकेशन जो होते हैं वो बहुत बैटरी की आवश्यकता होती है उन्हें, साथ ही उनको मेमोरी में स्पेस की आवश्यकता होती है, तो वो फ़ोन की रफ्तार को धीमा कर देते हैं और कभी-कभी वो फ़ोन को हैंग भी कर देते हैं। तो ध्यान रखिए, जब भी आपका फ़ोन हैंग हो रहा हो, बैटरी बहुत ज़्यादा लो हो रही हो या आपके एप्लीकेशंस नहीं चल पा रहे हैं, तब आपको देख लेना है कि कोई गलत एप्लीकेशन आपके फ़ोन पर डल गया है। तो ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए, क्योंकि सुरक्षा ही बचाव है। तो साथियों, आज के लिए इतना ही। साथियों, आपसे अनुरोध है कि हमारे वीडियो को लाइक अवश्य करिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आपके प्यार और सहयोग से ही हम आगे बढ़ पाते हैं। तो आज के लिए इतना ही साथियों, मैं P C VERMA आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।